टीम इंडिया के पेसर मोहम्मद शमी विश्व कप में सबसे ज्यादा विकेट चटकाने के बाद करोड़ों फैंस के चहेते बने हुए हैं... वैसे तो उनकी चर्चा उनकी पत्नी रही Hasin Jahan के साथ चल रहे विवादों को लेकर होती रहती है, लेकिन आजकल वो कई वजहों से चर्चा में हैं... आपको बता दें कि मोहम्मद शमी और सानिया मिर्जा इन दोनों सोशल मीडिया पर वायरल हो रहे हैं... अब आप सोच रहे होंगे कि कहां सानिया मिर्जा और कहां मोहम्मद शमी। तो जहां एक तरफ सानिया मिर्जा अपने पति पाकिस्तान क्रिकेटर प्लेयर शोएब मलिक के साथ तलाक, अरे तलाक नहीं खुला को लेकर चर्चा में है... खुला मतलब वो अपने पति से अपनी मर्जी से अलग हो गई है, जिसके बाद सोशल मीडिया में अब चर्चा हो रही है कि जहां एक तरफ अपनी पत्नी Hasin Jahan से धोखा खाए मोहम्मद शमी अकेले हैं, तो वही अपने पति से धोखा खाई सानिया मिर्जा को एक हो जाना चाहिए, जिसको लेकर लगातार सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर उनके फैंस पोस्ट कर रहे हैं... तो वहीं दूसरी तरफ अब बॉलीवुड की एक एक्ट्रेस मोहम्मद शमी को प्रपोज कर दिया है... उनका प्रपोजल सोशल मीडिया पर काफी वायरल हो रहा है... कई बॉलीवुड फिल्मों में काम कर चुकी और एक लोकप्रिय टीवी सीरियल साथ निभाना साथिया की एक्ट्रेस पायल घोष ने मोहम्मद शमी को शादी के लिए प्रपोज किया है... पायल घोष ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट के जरिए मोहम्मद शमी को प्रपोज करते हुए एक पोस्ट लिखा है... इस पोस्ट में उन्होंने लिखा है, शमी तुम अपनी इंग्लिश सुधार लो, मैं तुमसे शादी करने के लिए तैयार हूँ। पायल घोष ने दो नवंबर को ही अपने एक्स हैंडल पर यह पोस्ट किया था, लेकिन पिछले कुछ दिनों से ये काफी वायरल हो रहा है... पायल घोष ने इस प्रपोजल के बाद सोशल मीडिया पर मोहम्मद शमी के फैंस उनकी असली पत्नी Hasin Jahan को ट्रोल कर रहे हैं, जिन्होंने लगातार मोहम्मद शमी पर कई गंभीर आरोप लगाए थे... हाल ही में एक टीवी चैनल के इंटरव्यू में Hasin Jahan ने कहा था, उन्हें cricket में कोई रुचि नहीं है, इसलिए उन्हें नहीं पता कि शमी क्या कर रहे हैं और क्या नहीं, लेकिन अगर वो अच्छा कर रहे हैं तो टीम जीत रही है और वो ज़्यादा पैसे कमा रहे हैं, जो कि सबके लिए अच्छा है, उनके लिए भी, हमारे लिए भी और सभी के लिए भी... Hasin Jahan और मोहम्मद शमी के बीच क्या हुआ ये सभी को पता है... Hasin Jahan भी चर्चा में आने के लिए गाहे बगाहे इसी तरह अनाप शनाप बयान देती रहती है, लेकिन अब ये पुरानी बात हो गई है... लेकिन जिस तरह से मोहम्मद शमी को सानिया मिर्जा के साथ जोड़ा जा रहा है, उससे लोगों की दिलचस्पी इसमें बढ़ती जा रही है... तो वही पायल घोष के इस पोस्ट ने खलबली मचा रखी है... हर कोई ये जानने के लिए उत्सुक है कि आखिर मोहम्मद शमी इन दिनों प्रपोजल में क्या चुनते हैं... इस पर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा... देश दुनिया की ताज़ा तरीन खबरों के लिए जुड़े रहने के लिए देखते रहे आर्या न्यूज़ और लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें।